आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं मनी इंश्योरेंस के बारे में। मनी को इंश्योर कैसे जाए, किया जाए। अब तक आपने लाइफ इंश्योरेंस सुना होगा, मनी को इंश्योर, इंश्योर करने का तरीका आपने नहीं सुना होगा। आज हम बात करने वाले हैं अपने पैसे को सुरक्षित कैसे किया जाए किसी खतरे से, किसी विपत्ति से। हमारे यहां पे कहावत है, पैसे को खतरा, सबसे बड़ा खतरा दो लोगों से होता है, एक काले कोट और सफेद कोट। काले कोट का मतलब कोर्ट कचहरी वकील, सफेद कोट का मतलब डॉक्टर हॉस्पिटल। क्योंकि एक बार आदमी अगर इनके चक्कर में पड़ गया फिर उसके हाथ में कुछ नहीं होता, ये कोर्ट वालों के हाथ में होता है। आपसे कितना बड़ा बिल बनेगा और कब तक बनता रहेगा और कितने जनरेशन तक उसका भुगतान उनको करना पड़ेगा, आपके हाथ में कुछ नहीं होता सर। इसीलिए कहते हैं इनके हाथ में अगर जिसकी जिंदगी पड़ गई उसकी जिंदगी खराब। अब दिक्कत यह है कि काले कोट के चक्कर में आप पड़े तो भैया आप तो कुछ कर नहीं सकते, लेकिन सफेद कोट वालों के चक्कर में पड़ने के बाद जो पैसे का लॉस आपका होने वाला है उस लॉस को बचाया जा सकता है। बट उससे बात करने से पहले कुछ फुटेज मैं आपको दिखाना चाहता हूं। सर अभी कुछ ही दिनों पहले की बात है, गाजियाबाद में एक परिवार अपने कार से जा रहा था और अपोजिट साइड में हाईवे से सामने एक स्कूल बस आ रही थी। स्कूल बस हालांकि खाली थी। अब देखो हुआ क्या उनके साथ। सर ये स्कूल बस है और ये कार है, फिर से देखना, शायद हफ्ता भी नहीं बीता इस इंसिडेंट को, एन एच ट्वेंटी फोर पर गाजियाबाद में हुआ है ये। अब मेरा सवाल आपसे ये है कि क्या कभी इस परिवार ने सुबह निकलते वक्त सोचा होगा पूरा का पूरा परिवार उस गाड़ी में है और एक एक्सीडेंट में पूरा परिवार खत्म? नहीं सोचा होगा ना। कुछ और चीजें दिखाता हूं। अब आप कहोगे ये सब क्यों दिखा रहे हैं, बताता हूं अभी क्यों दिखाता हूं, क्यों दिखा रहे हैं। जब मैंने Youtube पर सर्च करा रोड एक्सीडेंट इन इंडिया, तो ये एक लाइन से बहुत सारी लिस्ट निकल के आई, बहुत सारे वीडियो। वैसे फुटेज आप कोई भी देख लो। सर ये भाई साहब को देखना, शांति से चले आ रहे हैं बाइक से, खेल खत्म। कुछ सेकंड पहले शायद ये अपने परिवार के बारे में सोच रहे होंगे, भविष्य के बारे में, पास्ट के बारे में कुछ भी सोच रहे होंगे। कुछ सेकंड बाद अगर ये बचे हैं तो हॉस्पिटल में लंबा बिल बनने वाला है, अब नहीं बचे हैं तो इन्होंने सोचा होगा क्या इनके साथ ये हो सकता है। हाँ, आप ये कह सकते हो कि रॉन्ग साइड में आ रहे थे इसलिए शायद इसलिए हुआ, लेकिन मैं आपसे पूछता हूं, हिंदुस्तान में लाखों लोग हर रोज रॉन्ग साइड में चलते हैं, सबके साथ क्यों नहीं होता? इन्हीं के साथ क्यों हुआ या किसी एक के साथ क्यों होता है? हाँ, मैं ये नहीं कह रहा कि रॉन्ग साइड में चलना ठीक है, वो तो बिल्कुल गलत है, लेकिन चलते तो बहुत सारे लोग हैं, फिर किसी एक के साथ क्यों होता? और जिसके साथ हुआ, क्या उसने ये सोचा था कि उसके साथ आज ये हादसा होने वाला है? नहीं ना, कोई नहीं सोचता। एक चीज और दिखाता हूं सर जब मैंने गूगल में सर्च करा रोड एक्सीडेंट इन इंडिया, तो आंकड़ा जो निकल के आया मैं हैरान हो गया। सर डेढ़ लाख लोग रोड एक्सीडेंट में मरते हैं हर साल, डेढ़ लाख लोग। हर घंटे 18 डेथ हो रही है रोड पर, 47 एक्सीडेंट और 18 डेथ एवरी आवर, हर घंटे रोड पर होता है। क्या इनमें से किसी ने सोचा होगा? नहीं ना। अब सवाल उठता है ये सब बात हम कर क्यों रहे हैं? सर हम बात कर रहे हैं, अच्छा इन सब एक्सीडेंट में ये सब जब पहुंचते हैं हॉस्पिटल, पैसों का कितना बड़ा नुकसान होता है, और कमाए हुआ पैसे के साथ साथ बचाए हुए पैसे के साथ साथ शायद हो सकता है किसी का घर, किसी का जमीन, किसी का कुछ, सब कुछ बर्बाद हो गया हॉस्पिटल में। ऐसे सारे कुछ केसेस हो सकता है आपने भी सुने होंगे, और अगर नहीं सुने हैं तो आसपास किसी हॉस्पिटल के चक्कर लगा लेना सर, हर रोज ऐसे कई किस्से आपको मिलेंगे जो कि बर्बाद होकर के गए हैं हॉस्पिटल से। कोविड से रिलेटेड एक स्टोरी आपके साथ शेयर करता हूं। स्टोरी क्या है, हम रियल इंसिडेंट है, हमारे नेबर की ही, हमारी सोसाइटी में ही। हमारे नेबर कॉर्पोरेट में जॉब करते थे और डेढ़ लाख रुपए उनकी सैलरी थी, तो डेढ़ लाख रुपए कॉर्पोरेट में अच्छा खासा सैलरी माना जाता है। कोविड में उनकी तबीयत खराब हुई तो पहले तो जो उनका कॉर्पोरेट से, जो उनकी कंपनी से उनका Health Insurance मिला हुआ था, Health Insurance ने थोड़े से एक दो दिन संभाला, एक दो दिन ही संभाला, उससे ज्यादा नहीं। उनका तकरीबन पांच सात लाख रुपए का कॉर्पोरेट इंश्योरेंस था, वो संभाल लिया। लेकिन उसके बाद भी हॉस्पिटलाइजेशन का ड्यूरेशन बढ़ता जा रहा है, हालत बिगड़ती जा रही है। तो कॉर्पोरेट में काम करने वाले को कितनी सेविंग होती है, नॉर्मल सेविंग होती है, वो सेविंग हो गया। फिर धीरे धीरे जो Mutual Fund, स्टॉक मार्केट, जो इन्वेस्टमेंट वगैरह थे वो सब निकल निकल के गए। फिर हालत ये हुई कि जो घर है, जिस फ्लैट में रहते हैं, उस फ्लैट को बेच करके उसका पैसा हॉस्पिटल में गया। और एट द एंड ये सब कुछ जाने के बाद भी आदमी नहीं बचा। सर घर में कौन कौन? दो छोटे छोटे बच्चे, छह साल सात साल के, एक बेटी एक बच्चा एक बेटा। आज हालत यह है कि उनकी वाइफ को अपने मायके रहती है वो अपने बच्चों को लेकर के, और घर चलाने के लिए छोटे से कॉल सेंटर में एक मामूली सी जॉब करती है। सर मैं आपसे अगर पूछता हूं, आपसे पूछूं कि अगर वो सात आठ लाख का इंश्योरेंस ना हो करके अगर उनके पास पचास लाख रुपए का इंश्योरेंस होता या बीस लाख रुपए का इंश्योरेंस होता, पच्चीस लाख रुपए का इंश्योरेंस होता, अच्छे खासे अमाउंट का इंश्योरेंस होता, तो बर्डन उन पर, उन पर कम पड़ता ना। हाँ लाइफ चली गई वो बात अलग है, लेकिन अगर लाइफ बच भी जाती तो फिर भी उनके पास वेल्थ, पैसा तो बचा नहीं ना कुछ, सारा कुछ तो गया ना। अगर पचास लाख रुपए का इंश्योरेंस उनका होता तो चीजें संभल जाती। तो आज हम बात करने वाले हैं Health Insurance की। पैसों को सिक्योर करने का एक तरीका, बड़ा तरीका है सर Health Insurance, क्योंकि शरीर का कोई भरोसा नहीं है कब किसके साथ क्या हो जाए, कौन सी बीमारी किसको कब पकड़े। सर आज के टाइम में तो अच्छे खासे वो जिम सिम करने वाले लड़कों का हार्ट अटैक आ जाता है, अच्छे खासे दौड़ने वाले लड़कों का हार्ट अटैक आता है। आज मैं तो एक ऐसे किस्से को देखा है जो एक महीने की छोटी सी बच्ची को डायबिटीज है। सर एक महीने की छोटी सी बच्ची को डायबिटीज कैसे हो सकता है और क्या कर लिया उसने? अच्छा, आ, कैंसर होता है, लंग्स कैंसर छोटे छोटे बच्चों को, ना कभी सिगरेट पिया ना कभी गुटखा खाया, छोटे छोटे बच्चों को लंग कैंसर कैसे हो गया? सर जिंदगी का आज के समय में कोई भी भरोसा नहीं है, कुछ भी किसी के साथ भी हो सकता है। और ऐसे केस में अगर आपके पास Health Insurance नहीं है तो फिर काले कोट और सफेद कोट वाली बात हमने करी ना सर, कौन जानता है कब काले कोट का चक्कर लगे, कब सफेद कोट का चक्कर लगे। काले कोट का चक्कर का तो इलाज नहीं है, लेकिन सफेद कोट का चक्कर, सफेद कोट के चक्कर का इलाज है Health Insurance. अगर हम वो ले लें उससे बच सकते हैं। अब जब हम Health Insurance की बात करते हैं तो एक बड़ा कंफ्यूजन ये आता है कि मार्केट में बिकने वाले कई तरह के हेल्थ, Health Insurance हैं, हम कौन सा Health Insurance चुने, जरा हम इस पर बात कर लेते हैं। देखो, सॉल्यूशन Health Insurance है जैसा हमने बात करा। अब जनरली तीन टाइप के Health Insurance होते हैं। एक कॉर्पोरेट इंश्योरेंस, ये कॉर्पोरेट इंश्योरेंस वही है जो हमारे नेबर का था, जो शहीद हो जाता है भैया तुरंत, और इस कॉर्पोरेट इंश्योरेंस के भरोसे तो कभी नहीं बैठना चाहिए। सिर्फ लिमिट कम होती है ये रीजन नहीं है, और भी कई सारे रीजन है, मैं आगे बताऊंगा आपको। दूसरा होता है सेल्फ इंश्योरेंस और तीसरा होता है फैमिली फ्लोटर। क्या क्या होता है? सेल्फ क्या होता है कि आप सिर्फ अपने लिए इंश्योरेंस ले रहे हो कि अपने को कभी हॉस्पिटलाइजेशन की नौबत पड़ी तो वो खर्चा कंपनी दे देगी, इंश्योरेंस वाली कंपनी। दूसरा होता है फैमिली फ्लोटर, मतलब परिवार में किसी को भी हॉस्पिटलाइजेशन की जरूरत पड़ी तो बर्डन परिवार पर ना आए, वो खर्चा कंपनी देगी। ठीक है, मैं स्क्रीन शेयर करके सब कुछ डिटेल में बताने वाला हूं, डोंट वरी। सबसे बड़ी चीज जो होती है Health Insurance खरीदते वक्त कौन कौन से फैक्टर आपको ध्यान में रखने चाहिए। देखो, इंश्योरेंस इंडस्ट्री एक ऐसी इंडस्ट्री है ना जिसमें लोग सबसे ज्यादा बेवकूफ बनते हैं। कारण सबसे बड़ा होता है एजेंट। अब एजेंट भी क्या करे भैया, उनको भी घर बार चलाना है। एजेंट की मजबूरी ये है कि उनको सिर में सबसे ज्यादा कमीशन है वो वाला प्लान बेचेंगे, लेकिन जिस प्लान में एजेंट का सबसे ज्यादा कमीशन है उसमें कस्टमर का सबसे ज्यादा नुकसान होता है। तो अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि भैया एजेंट पर भरोसा कर नहीं सकते कि तो एक आम आदमी को पता कैसे चले कि किस तरह का सही इंश्योरेंस लिया जाए। इस सेशन में देखो, मैं कोई इंश्योरेंस बेचने के लिए नहीं आया हूं, आपको इंश्योरेंस के लिए सिर्फ अवेयर करने आया हूं किस तरह का इंश्योरेंस आपको लेना चाहिए और किस तरह का नहीं लेना चाहिए। तो देखो, बेसिकली मेरे हिसाब से ये सात पैरामीटर हैं जो को आपको कभी भी Health Insurance लेते वक्त ये जरूर देखना चाहिए। पहली चीज, ये सब मैं आपको स्क्रीन शेयर करके भी दिखाने वाला हूं, डोंट वरी। पहले मैं एक्सप्लेन कर देता हूं, फिर स्क्रीन शेयर करके दिखाऊंगा आपको। पहली चीज तो देखो, इनफ सम एश्योर्ड होना चाहिए। कई बार लोग क्या करते हैं, दो लाख का इंश्योरेंस ले लिया, तीन लाख का इंश्योरेंस ले लिया, पांच लाख का इंश्योरेंस ले लिया। सर आज के समय में अगर आप छोटे मोटे शहर में भी रहते हो, दिल्ली मुंबई जैसे शहर में रहते हो, तो फिर तो पांच लाख तो भूल ही जाओ, यहां तो कम से कम पंद्रह बीस लाख रुपए के इंश्योरेंस तो होना ही चाहिए। अगर आप छोटे शहरों में भी रहते हो सर, छोटे शहरों में भी पांच लाख का इंश्योरेंस एक मामूली हॉस्पिटल में भी जाओगे ना, थोड़ा बहुत किडनी विडनी पथरी वथरी के ऑपरेशन को छोड़ करके थोड़ा उससे बड़े लेवल की बीमारी अगर जाओ तो एक बीमारी पांच लाख रुपए तो बड़े आराम से लेकर के जाएगी। तो पांच लाख का भी इंश्योरेंस आज के टाइम में इनफ नहीं रहा। तो सबसे पहली चीज ये डिसाइड करो जितने का इंश्योरेंस ले रहे हो कितना वो चाहिए आपको, दस लाख का चाहिए, पंद्रह लाख का चाहिए, बीस लाख का चाहिए, वो आप डिसाइड करो, आपको देखना चाहिए। दूसरी चीज सर, जो इंश्योरेंस आप ले रहे हो वो पूरी तरीके से कैशलेस होना चाहिए। जैसे कुछ इंश्योरेंस ये होते हैं, ऐसे होते हैं जब आपने इंश्योरेंस ले लिया, उसका पैसा आप खुद हॉस्पिटल को भरो, बाद में वो बिल दो इंश्योरेंस कंपनी को, बाद में वो पैसा आपको वापस करेगी। अब मेरा सवाल यह है कि अगर आपको 10 लाख रुपए का बिल आ गया तो हर किसी के पास 10 लाख रुपए तो होते नहीं है, लोन लान लेकर के देने पड़ेंगे, तो आप पर तो बर्डन आ गया ना, फिर क्या फायदा इस इंश्योरेंस का। तो ऐसा इंश्योरेंस आपको चुनना है जो पूरी तरीके से कैशलेस हो। कैशलेस कहने का मतलब हॉस्पिटल का एक्स वाई जी जो भी बिल हो वो इंश्योरेंस कंपनी ही सीधा पे करेगी, आप पर बर्डन बिल्कुल नहीं आना चाहिए, तो कैशलेस होना चाहिए। नेक्स्ट है कोपे। कोपे क्या होता है? कोपे, कोपे आधा इंश्योरेंस कंपनी पे करेगी, आधा मतलब आधा नहीं, कई बार क्या होता है कि 80% इंश्योरेंस कंपनी पे करेगी, 20% आपको पे करना है। 10 लाख का अगर बिल आया तो 8 लाख रुपए इंश्योरेंस कंपनी पे करेगी, लेकिन 2 लाख रुपए फिर भी आपको पे करना हो। तो आपको यह ध्यान देना है कोपे 100% होना चाहिए। 100% होने का मतलब ये पूरा 100% वो इंश्योरेंस कंपनी पे करेगी, आपको किसी भी हालत में कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं है। ये को पे बड़े, ये वर्ड यही है, टर्मिनोलॉजी, टर्मिनोलॉजी एग्जैक्टली यही यूज होगा, ये 100% होना चाहिए सर। तीस नेक्स्ट है रूम रेंट। रूम रेंट का बड़ा झोल है सर। कुछ इतने खतरनाक पॉलिसीज होते हैं जिसमें रूम रेंट अगर आपका 1% है, और जनरली रूम रेंट, अ, 1% होता है या फिर room rent capping no capping होता है। रूम रेंट कैपिंग अगर 1% है तो इसका मतलब ये सोचो कि अगर आपने 5 लाख का, अ, इंश्योरेंस ले रखा है तो उसका 1% 5,000 रुपए, 5,000 रुपए का ही रूम आप हॉस्पिटल में ले सकते हो। अगर आपने 8,000 रुपए का रूम ले लिया तो आपको बचा हुआ 3,000 वो डेली का आपको पे करना पड़ेगा। और कुछ इतने खतरनाक होते हैं कि इसके बेस पे आपका सम अश्योर्ड भी डिसाइड हो जाता है। मतलब आपने अगर, अ, 5,000 रुपए का आपका रूम रेंट आ रहा है और 10,000 रुपए का एक्चुअल रूम है तो पांच ही हजार दे रही है, 50% दे रही है, तो पूरा सम अश्योर्ड ही कंपनी 50% कर देती है। ऐसे ऐसे खतरनाक प्लान है भैया। मतलब समझेगी नहीं, मतलब ये समझाता हूं कि अगर 10,000 रुपए का रूम आपने ले लिया और आपकी इंश्योरेंस कंपनी सिर्फ पांच ही हजार रुपए पे कर रही है, तो सिर्फ 5,000 का लफड़ा नहीं पड़ा, 5,000 का गैप नहीं बना सर। टोटल जो आपका 5 लाख रुपए था, कंपनी कहती है हम 5 लाख नहीं देंगे, हम 2.5 लाख ही देंगे, बाकी 2.5 लाख और भरो आप। ऐसे ऐसे भी प्लान है। तो इन सब लफड़ों से बचने के लिए ये चीज जरूर ध्यान दीजिए कि रूम रेंट की कैपिंग नो लिमिट हो, कोई लिमिट नहीं हो। सर 5,000 का रूम हो या 50,000 का रूम हो, इंश्योरेंस कंपनी ही पे करेगी, यह ध्यान रखना। वेटिंग पीरियड, वेटिंग पीरियड क्या होता है? जनरली जो सभी इंश्योरेंस में होता है 30 डेज का वेटिंग पीरियड होता है। मतलब जिस दिन से आपने इंश्योरेंस लिया है 30 डेज के बाद से आपके सारे डिजीजेस, सारी बीमारियां कवर हो जाती है, एक्सेप्ट एनी एक्सीडेंट। अगर एक्सीडेंट तो कभी भी हो सकता है, आपने अभी इंश्योरेंस लिया 10 मिनट बाद एक्सीडेंट हो गया तो वो कवर होता है, लेकिन पहले से कोई बीमारी वगैरह है तो 30 डेज 60 डेज वो, वो देखने की जरूरत होती है आपका एग्जिस्टिंग डिजीज कितने दिन के बाद कवर है या कितने दिन के बाद कोई भी डिजीज वो कंपनी कवर करने लग जाती है। नेक्स्ट आपको देखना चाहिए pre and post hospitalisation charges. Pre hospitalisation मतलब हॉस्पिटल में एडमिट होने से पहले 30 दिन 60 दिन। अब हॉस्पिटल में एडमिट होने के बाद ही सारा खर्चा मेन नहीं होता ना। मान लो आपको कोई सर्जरी होनी है और सर्जरी का पिछले एक महीने से आप कंसल्टेशन चल रहा है, एक महीने में 10 बार आपने डॉक्टर विजिट करा, तो डॉक्टर विजिट करने का कंसल्टेशन चार्ज डॉक्टर लेगा ना, दवाई ववाई का लेगा ना। तो कई सारी कंपनियां ऐसी होती है जो 30 दिन पहले हॉस्पिटलाइजेशन ऑपरेशन होने से 30 दिन पहले जो भी आपका खर्चा हुआ या 60 दिन पहले जो भी आपका खर्चा हुआ वो कंपनी देगी, कंपनी दे देगी आपको। और पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन मतलब जब आप डिस्चार्ज होंगे तो उससे 30 दिन बाद, 60 दिन बाद, 90 दिन बाद, 180 दिन बाद, अलग अलग कंपनियों का अलग अलग हैं, वो आपको देखना चाहिए कि कितने मैक्सिमम दिन तक ये कंपनी मेरे को बियर करने वाली है हॉस्पिटलाइजेशन खत्म होने के बाद भी। ये आपको जरूर देखना चाहिए, जिसका सबसे ज्यादा है वो लेना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है सर डे केयर की फैसिलिटी जरूर देख लो। ऐसी बहुत सारी चीजें होती है, ऐसे बहुत सारे डायलिसिस होते हैं जिसके लिए आपको हॉस्पिटलाइज होने की जरूरत नहीं होती है। जनरली Insurance कब कवर होता है? कम से कम 24 घंटे के लिए आपको हॉस्पिटलाइज होना जरूरी है। अगर 24 घंटे के अंदर आप डिस्चार्ज हो रहे हो तो हॉस्पिटल का बिल आप ही को देना है, Insurance कंपनी नहीं देगी। लेकिन बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज होती हैं, बहुत सारे ऐसे प्रोसीजर होते हैं जो 3 घंटे 4 घंटे के होते हैं। तो डे केयर ये जरूर देख लो कि आपके Insurance में कवर होना चाहिए कि 4 घंटे का जो एक्टिविटी हॉस्पिटल में हो रहा है, जो प्रोसीजर 4 घंटे का हो रहा है, वो भी कवर होना चाहिए, ये जरूर देख लिया करो। तो ये 7 फैक्टर मेजरली इन्वॉल्व हैं जो आपको हमेशा देखना ही चाहिए। अब नेक्स्ट मैंने यहां पर एक गोला बना रखा है भैया, no dependency on corporate plan. बहुत सारे लोग इस भ्रम में रहते हैं कि हमारा तो कंपनी ने प्लान ले रखा है, हमारे को कंपनी में दे रखा है, हम काहे को अलग से प्लान ले। सर जो आप किसी भी कंपनी में हो, कितनी भी बड़ी से बड़ी, कितनी भी छोटी से छोटी, जो कंपनी का प्लान होता है सर बहुत ज्यादा उसमें आपका सम अश्योर्ड नहीं होता है। 5 लाख, 6 लाख, 7 लाख, इससे ज्यादा सम अश्योर्ड होता ही नहीं है। और भगवान न करे कभी ऐसा हो कि नौकरी जिस दिन गई ना सर, वो Insurance भी उसी पल खत्म हो जाता है। नौकरी जाने के अगले दिन अगर किसी वजह से हॉस्पिटलाइज होने की नौबत पड़ी तो कंपनी कुछ नहीं काम आएगा सर, क्योंकि आपका कंपनी छोड़ते ही, अगर दोपहर को 12 बजे आपने कंपनी छोड़ा तो दोपहर को 12 बजे आपका Insurance भी खत्म हो चुका है, उसके बाद Insurance काम नहीं आने वाला। तो पहली चीज तो भैया वो बहुत छोटा सम अश्योर्ड होता है। दूसरी चीज, जब तक नौकरी है उस तभी तक वो है, जब तक वो है। तीसरी चीज, रूम रेंट कैपिंग और ये सब जो हमने बात बताया ना, इन सब में बहुत सारे झोलझाल वाले प्लान कॉर्पोरेट में आपको दिए जाते हैं जिसका आपको कभी पता भी नहीं चलता। पता कब चलता है? जब क्लेम लेने जाओगे। तो इसीलिए कॉर्पोरेट प्लान के तो भरोसे कभी बैठना ही नहीं चाहिए सर, खुद का Insurance होना ही चाहिए। अब जरा मैं आपको स्क्रीन शेयर करके दिखा देता हूं ये प्रोसेस करते कैसे हैं, ये सही healthinsurance चुनते कैसे हैं, और मोबाइल पर करके दिखाता हूं क्योंकि मोबाइल पर दिखाऊंगा तो आपके लिए भी ईजी रहेगा। सबसे पहले मैं कर लेता हूं स्क्रीन शेयर। हाँ, अब मेरी स्क्रीन आपको दिख रही है, मैंने Policy Bazar ओपन कर रखा है। यहां पर मेरी डिटेल ये पूछेगा। अब यहां पर देखो, हमने सेल्फ और फैमिली फ्लोटर की बात करी थी ना, तो अगर आप सेल्फ लेते हो तो आपके सेल्फ के लिए Insurance हो गया। फैमिली फ्लोटर आप लेते हो, फैमिली फ्लोटर मतलब पूरी फैमिली कवर हो जाएगी उतने ही अमाउंट में। मान लो आपने 10 लाख रुपए का Insurance लिया तो 10 लाख रुपए का सेल्फ के लिए लिया तो सिर्फ आप पर कोई आफत आएगी तो 10 लाख रुपए यूज होगा। लेकिन फैमिली फ्लोटर का लेने का मतलब वो 10 लाख रुपए फैमिली में किसी पर भी कोई जरूरत आ जाए तो वो 10 लाख रुपए उस फैमिली मेंबर पर यूज होगा। फिलहाल मैं दिखाने के लिए सेल्फ लेकर के आगे बढ़ता हूं।
मैंने उम्र डाल दिया 25 साल, हालांकि मैं 25 का नहीं हूं, 25 मैंने डाल दिया, दिल्ली मैंने डाल दिया। अब नन ऑफ दिस, मैं भैया कुछ नहीं करता, बीपीओ वगैरह कुछ नहीं है, तो नन ऑफ दिस दे करके मैं आगे बढ़ गया। अब यहां पर देखो एग्जाम्पल इसने दिया है कि अगर आप 5 लाख रुपए का इंश्योरेंस ले रहे हो, अच्छा ये उम्र के हिसाब से होता है, 25 उम्र डाला मैंने इसलिए 5 लाख आया है, ऊपर नीचे एज डालता तो ऊपर नीचे होता। तो 5 लाख रुपए अगर मैं ले रहा हूं तो 756 रुपए पर मंथ आ रहा है, 9,000 रुपए एनुअली आ रहा है सर, ठीक है। अब जरा कुछ डिटेल आपको दिखाता हूं। अब जैसे सबसे पहले ये ऑप्टिमा सिक्योर आ रहा है, हम इसका प्रमोशन बिल्कुल भी नहीं कर रहे, जब सब ऊपर आ रहा है तो हम खोल करके देख लेते हैं। तो व्यू ऑल फीचर में आ जाओ सबसे पहले, खरीदने से पहले। अच्छा ये सारे का देखना, सारे का फीचर लिस्ट में ये बहुत सारे इंश्योरेंस आ गई ना, ये सबका आपको खोल खोल के देखना है जिसमें आपको बेस्ट लगे। अच्छा खरीदने से पहले पेन पेपर लेना, सबके फीचर नोट करते रहना किसमें आपको बेहतर मिल रहा है। वैसे यहां पर भी कंपेयर करने का ऑप्शन है, आप देखो यहां पे भी ये ऐड टू कंपेयर करने का ऑप्शन है, इसमें अगर कंफर्टेबल हो इसमें कर लेना, नहीं कंफर्टेबल हो तो पेन पेपर लेके कर लेना, लेकिन कंपेयर करे बिना ना खरीदना। मैं व्यू ऑल फीचर पर क्लिक कर देता हूं। अब देखो यहां पर पिछला स्लाइड भी मैं ओपन कर लेता हूं, हाँ यहीं पे है ना, ठीक है। देखो पहली चीज तो ये कह रहा है कि इन्होंने 3 महीने में 98% का, ठीक है, अपनी तारीफ करने कर लिया तो कर लिया। रूम रेंट लिमिट, जिस रूम रेंट लिमिट की हम बात कर रहे हैं, इस पर जब क्लिक करते हैं तो यहां पे लिख के भी आ रहा है नो रूम रेंट लिमिट, यानी कि जो हम चाह रहे थे वो इस प्लान में मेरे को मिल रहा है, लिमिट नहीं होना चाहिए। अच्छा सब में ऐसा नहीं मिलेगा आपको, ठीक है, खोल खोल के देखना है। रिस्टोरेशन ऑफ कवर 5 लाख वंस ए ईयर और फॉर लेटर अंडरलाइंस, मतलब कहने का मतलब है कि आपको एक साल में अगर आप यूज नहीं कर रहे हो तो 5 लाख रुपए और एड ऑन हो जाता है आपके पॉलिसी में। नो क्लेम बोनस, अगर आप कोई यूज नहीं करते हो पॉलिसी तो नो क्लेम बोनस का मतलब होता है 2.5 लाख रुपए और ऐड हो जाएगा फर्स्ट रिन्यूअल के बाद, एंड 5 लाख रुपए और ऐड हो जाएगा 2 साल के बाद, अगर आपको कोई हॉस्पिटलाइजेशन की जरूरत नहीं पड़ती तब तक। तो इसका मतलब ये है, ठीक है। अब देखो नीचे क्या है, कैशलेस हॉस्पिटल जो हमने बात करी, 9414 हॉस्पिटल्स हैं इनके नेटवर्क में पूरे इंडिया में। आप किसी भी हॉस्पिटल में जाओ जाओ कैशलेस आपका हो जाएगा। अच्छा इसके बियॉन्ड किसी और हॉस्पिटल में जाने की जरूरत पड़ती है, कोई गांव देहात में है वहां हॉस्पिटल नहीं है तो वहां पर कैशलेस नहीं होगा, ये कहने का मतलब है वहां पे आपको पैसा देना पड़ेगा। ये केस तो आपको सारे ही में मिलेगा, क्योंकि कोई भी ऐसा कंपनी नहीं होगा जो इंडिया के गांव देहात के भी हॉस्पिटल को भी कवर कर ले, क्योंकि वो लिस्ट में नहीं होते, उनको कंपनियां जानती भी नहीं है, ठीक है। तो आपको कंपेयर ये करना है कि सबसे ज्यादा हॉस्पिटल उसके नेटवर्क में हो और कैशलेस हो, वो वाला हम लेंगे। अब आगे बढ़ते हैं, देखो कोपे, कोपे कह रहा है ना 100% पेड बाय इंश्योरर। इंश्योरर कौन? इंश्योरेंस कंपनी 100% पे करेगी, ये आपको जरूर देखना है, ये अच्छा है, ये जरूर देखना है। प्री हॉस्पिटलाइजेशन 60 दिन, मतलब एडमिट होने से 60 दिन पहले तक का जो भी खर्चा है वो कंपनी पे करेगी, ये बढ़िया है। अब नीचे देखो 180 दिन पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन चार्जेस, हॉस्पिटलाइजेशन होने के 80 दिन बाद तक ये कवर कर रही है, मतलब 6 महीने तक, ये बहुत बढ़िया है। और भी कंपेयर कर लेना, किसी में 7 महीने होगा तो वो देख लेना, वो ले लेना।
अब day care treatment, all day care treatment, ये बढ़िया बात है। जैसे हमने डे केयर की बात करी थी, यहाँ पे तीन चार घंटे वाला प्रोसीजर वो भी कवर हो रहा है। और नीचे आते हैं। अच्छा, एक अच्छी चीज मुझे और लगी, हॉस्पिटलाइजेशन एट होम, ये रिसेंटली शायद शुरू हुआ है, बहुत पहले तो मैं नहीं देखा करता था। अब ये कह रहा है कि बहुत सारे केसेस में हॉस्पिटल्स में बेड अवेलेबल नहीं होते या किसी भी रीजन से आपको घर में ट्रीट अगर किया जा रहा है उस हॉस्पिटल की तरफ से, तो भी आपको पूरा का पूरा कवर कंपनी की तरफ से मिलता है। नीचे एम्बुलेंस अप टू फाइव लैक्स, पांच लाख तक का खर्चा एम्बुलेंस देगी। आप देख लेना, किसी दूसरे में सात लाख मिल रहा है, आठ लाख मिल रहा है, तो वो चेक करना। अब और चीज देखो, नीचे है एग्जिस्टिंग इलनेस कवर तीन साल, इसको खोल के देख लेते हैं। द क्या कह रहा है ये, the minimum period policy holder needs to wait before filing a claim, तीन साल। In case of pre existing illness such as diabetes, ये मतलब ये कह रहा है कि ये जो दो चार बीमारी इसने लिखी है, ऐसे बीमारी अगर पहले से है इंश्योरेंस लेने के, आज आप इंश्योरेंस ले रहे हो और पहले से ही है, तो ये बीमारियों का कोई खतरा जो होगा, इस वजह से कोई खतरा आएगा तो वो आपको पॉलिसी लेने के तीन साल बाद कवर होगा। दूसरा वाला इंश्योरेंस देख लेना, किसी में तुरंत हो जाए, किसी में दो साल हो जाए, किसी में दो साल, मतलब जितनी जल्दी से जल्दी कवर होने लग जाए अच्छा है, ठीक है। तो तीन साल कौन वेट करेगा, तो ये जरूर देखना चाहिए आपको। अब नेक्स्ट, हाँ एक और चीज देखो भैया, मैटरनिटी कवर इस प्लान में नहीं है, होना चाहिए। आजकल बहुत सारे प्लान ऐसे अवेलेबल हो गए हैं जो मैटरनिटी मतलब प्रेगनेंसी कवर, प्रेगनेंसी का खर्चा आज के टाइम में पता ही है आपको भैया, एक लाख रुपए से कम में तो बच्चा पैदा होता ही नहीं आज, मिनिमम खर्चा एक लाख रुपए का है। तो वो खर्चा भी आप क्यों पे करो अगर कंपनी दे सकती है, तो ऐसा प्लान चूज करना जिसमें प्रेगनेंसी का भी कवर हो। हाँ, प्रेगनेंसी का कवर जिनमें होता है वो कुछ समय बाद लेते हैं, पॉलिसी लेने के दो साल बाद या एक साल बाद ही वो कवर होता है, तो वो चीज जरूर देख लीजिएगा। जितने कम समय में पॉलिसी अभी लिया और उसके जितने कम समय में प्रेगनेंसी कवर हो जाए, अगर आपके घर की नीड है वो भी देख लेना, पता चला आप बैचलर ही हो और प्रेगनेंसी कवर ले रहे हो, तो काहे ले रहे हो भैया, खुद प्रेग्नेंट हो गए क्या, ठीक है, तो ये जरूर देख लेना। अच्छा, इनिशियल वेटिंग पीरियड, भैया जैसे ही आप पॉलिसी ले रहे हो तो कोई भी डिजीज, कोई भी डिजीज तीस दिन बाद कवर होगा, except claims arising due to accident provided, मतलब कोई एक्सीडेंट वगैरह हो गया वो तो तुरंत ही कवर हो जाएगा, लेकिन पॉलिसी लेने के तीस दिन बाद ही कोई डिजीज वगैरह कवर होगा, ठीक। अब स्पेसिफिक इलनेस कवर, ये कुछ लिस्ट इन्होंने दे रखी होगी कि चौबीस महीने ये सब खोल खाल के पढ़ लेना। अच्छा, सेम चीज आपको कंपेयर करना है दूसरे सभी प्लान में, तो ये मेजर कुछ चीजें थी, और भी कुछ नीचे हैं क्या, और कुछ मेजर नहीं है, बाकी चीजें आप पढ़ करके देख सकते हो। अच्छा, मैं अब इसको कर देता हूं ऑफ, ठीक है।
तो ये मेजर चीजें आपको जरूर देखनी चाहिए सर कोई भी Health Insurance लेने से पहले। अब सवाल ये उठता है कि Policy Bazar से ही अपने को इंश्योरेंस क्यों लेना है। देखो, Policy Bazar से लेने के बहुत सारे फायदे हैं। एक चीज तो सबसे बढ़िया चीज मुझे लगती है, थर्टी मिनट्स इनका क्लेम सपोर्ट है। मतलब कोई भी क्लेम आता है, कोई भी दिक्कत आती है तो तीस मिनट में ये क्लेम सपोर्ट के लिए अवेलेबल हो जाते हैं। और कई बार जरूरत पड़ने पर इनके एम्प्लॉइज हॉस्पिटल आ करके भी आपकी फिजिकली मदद करते हैं। लेकिन ज्यादातर केस में जरूरत इसलिए नहीं पड़ती क्योंकि किसी भी नॉर्मल एजेंट के मुकाबले इनकी पावर बहुत ज्यादा है किसी भी इंश्योरेंस कंपनी से नेगोशिएट करने के। तो इनका मैक्सिमम काम फोन पे ही हो जाता है। एक एजेंट कई बार हमारे को अच्छा लगता है, ये एजेंट बहुत बढ़िया है, हमारे लिए चक्कर काट काट के हमारे को क्लेम दिलाया। सर वो एजेंट की औकात छोटी है इसलिए वो चक्कर काटना पड़ा उसको। Policy Bazar चूंकि बहुत बड़ा जाइंट है, बहुत बड़ी कंपनी है, तो शायद उसके एक फोन पर काम हो जाए जो एजेंट को चक्कर मार मार के करना पड़े। अच्छा, किसी भी एजेंट से अगर आप प्लान लो तो इस तरीके से हर कंपनी का प्लान आपके सामने कंपेयर करके वो नहीं बताएगा, या हो सकता है कि हर चीज आपको खोल करके नहीं दिखाएगा, क्योंकि उसमें उसका अपना फायदा जरूर होता है कि उसमें जिसका उसमें उसको जिसमें ज्यादा कमीशन है वो चीज आपको बेचना चाहेगा। भले भैया कोई हो, फूफा ताऊ कोई भी हो, सर अपना कमीशन तो आदमी ज्यादा कमाना चाहेगा ना। तो इसलिए मेरे हिसाब से एजेंट पर रिलायबिलिटी थोड़ी घट जाती है। Policy Bazar पर ट्रस्ट इसलिए किया जा सकता है कि ये सारी कंपनियों का निस्वार्थ भाव से आपके सामने डेटा रख दिया है, आप चूज करो, आपको जो पसंद है वो ले लो। तो मैंने अब तक आपको बता दिया कि Health Insurance क्यों लेना चाहिए, Health Insurance लेते वक्त क्या-क्या चीजें देखनी चाहिए, और Health Insurance अगर आप ऑनलाइन ले रहे हो, Policy Bazar से ले रहे हो, तो क्यों Policy Bazar आपको चूज करना चाहिए, सब चीजें हमने कवर कर दी। और आपको Health Insurance लेने का मन है तो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ लिंक है Policy Bazar का, उस पर क्लिक करके आप ले सकते हो। देखो भैया, जिंदगी में ना दो इंश्योरेंस जरूर होना चाहिए आपके आदमी की लाइफ में, एक तो लाइफ इंश्योरेंस, उसमें सिर्फ टर्म, दूसरा नहीं, और Health Insurance जरूर होना चाहिए, क्योंकि <laughs> जिंदगी के सच में कोई भरोसा नहीं है भैया। मैंने अपने सामने बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा है जो कि सिर्फ और सिर्फ ये दो में से कोई एक इंश्योरेंस ना होने की वजह से या फिर छोटा अमाउंट होने की वजह से सर सिर्फ वो आदमी बर्बाद नहीं हुआ, उसका पूरा परिवार बर्बाद हो गया। तो इसलिए इन दोनों चीजों में कॉम्प्रोमाइज मत करना। आप कितनी भी कम इनकम है, कितनी भी कम इनकम है, कितना भी कम कमाते हो, कुछ नहीं बचता। तो सर सब कुछ छोड़ छाड़ करके चाहे कम पैसे का ही लो, एक लाइफ इंश्योरेंस जरूर लेना, एक टर्म प्लान, एक Health Insurance जरूर लेना। तो आज के सेशन में इतना ही। कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए।